हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ south Indian special lemon rice की रेसिपी। ये बहुत ही क्विक और इजी बनने वाली रेसिपी है और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए आज हम मिलके बनाते हैं lemon rice. इसके साथ मैं बनाऊँगी chapata aloo. तो सबसे पहले हम lemon rice बनाएँगे। इसके लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रख दिया है। अब मैं इसमें तीन से चार चम्मच के करीब ऑयल डालूँगी। जैसे ही मेरा तेल गर्म हो जाता है, यहाँ पे मैंने रिफाइन ऑयल यूज़ किया है। इस, इसमें मैं डालूँगी हाफ़ चम्मच उड़द दाल, हाफ़ चम्मच चना दाल और दो साबुत लाल मिर्च। थोड़ी देर के लिए हम इसे गर्म होने देते हैं। थोड़ी देर बाद मैं इसमें डालती हूँ भुना हुआ बादाम। अगर आपके पास बिना भुना हुआ बादाम ना हो तो आप नॉर्मल बादाम भी इस तरह से डाल के भून सकते हैं। इसके बाद हमें थोड़ी देर तक इसे पकने देना है। आँच को हम मीडियम लो रखेंगे। थोड़ी देर बाद मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ़ चम्मच के करीब राई और राई डालने के बाद मैं इसमें डालती हूँ कड़ी पत्ता। तो चलिए अब हम इसमें कुछ कड़ी पत्ता भी डाल देते हैं। ये देखिए, मैंने इसे धो के रख लिया था, मैं इसे भी इसमें डाल देती हूँ। इसके बाद हम इसे थोड़ी देर तक पकने देते हैं। आँच को बिल्कुल मीडियम लो रखेंगे हम, बहुत ज़्यादा हमें इन सब चीज़ों को पकाना नहीं है, नहीं तो ये सारे जल जाएँगे। इसके बाद मैं इसमें डालूँगी कटा हुआ गार्लिक। मैंने दो चार गार्लिक को इस तरह से काट लिया है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर और हम इसे अब मिक्स कर लेंगे। चलिए अब हम इसे मिक्स करते हैं। बस अब हम इसमें ऐड करेंगे उबला हुआ चावल। आप नॉर्मल घर में जो चावल खाते हैं उसे आप पहले पका के रख लीजिए, बस उसके बाद हम इस प्रोसेस को करते हैं। अब हम इसमें दो नींबू डालेंगे। तो मैंने नींबू को काट के रख लिया है, अब मैं इसमें डाल देती हूँ। नींबू डालने के बाद हम अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। तो चलिए अब हम अच्छी तरह से मिक्स करते हैं। तो सबसे पहले अब हम इसमें नमक भी ऐड कर देते हैं इसी टाइम पे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा, जितना आपका चावल का रहेगा उसी हिसाब से इसमें आप नमक डालिएगा। तो चलिए मैंने इसमें एक चम्मच के करीब नमक डाल दिया है। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। ये रेसिपी बहुत ही इजी बनती है और बहुत ही जल्दी बनती है। आप इसे कभी भी बना के खा सकते हैं, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। इसके साथ आप ग्रेवी वाली सब्जी भी खा सकते हो, सूखी सब्जी खा सकते हो, या फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हो। ये बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो देखिए lemon rice हमारा बिल्कुल रेडी है। दो मिनट तक हम इसे इसी तरह गैस पे गैस को धीमा करके रहने देंगे ताकि ये अच्छी तरह से भून जाए और तब हमारा जो lemon rice है बिल्कुल पक जाएगा और हम फिर गैस को बंद कर देंगे। देखिए lemon rice रेडी हो गया है। अब हम इसके लिए chapata aloo रेडी कर लेते हैं।
chapata aloo के लिए मैंने एक बड़े आलू को इस तरह से स्क्वायर शेप में काट लिया है। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। इसके लिए मैंने छोटे से कढ़ाई में तेल गरम डाल दिया है। तेल जो है वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, ताकि वो जो हमारा आलू है धीरे धीरे अच्छे से पक जाए और अंदर से भी वो क्रंची हो जाए। तो देखिए आलू जो है वो अच्छे से पक गया है। दो मिनट लगा इसे पकने में। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और हम मैं इसमें कुछ सूखे मसाले डाल के इसमें चटपटा बनाने वाली हूँ। बहुत ही इजी बनता है ये भी। इस पर मैं थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल कर दूँगी। इसके बाद मैं इस पर स्प्रिंकल करूँगी थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। ये देखिए, थोड़ा सा मैं डालूँगी हल्दी पाउडर, बिल्कुल ज़रा सा, और मैं डालूँगी इसमें चाट मसाला। तो चलिए मैं चाट मसाला भी अच्छे से इस पर स्प्रिंकल कर देती हूँ, इससे बहुत ही चटपटा लगता है। तो हो गया हमारा चटपटा आलू भी रेडी। अब हम lemon rice के साथ इसे सर्व करते हैं। तो चलिए दिखाती हूँ मैंने इसे कैसे सर्व किया है। ये देखिए, हमारा मील कंप्लीट हो गया है। देख सकते हो आप कितना टेस्टी बना है। खाने का मन कर रहा है इसे देख के। ये बहुत ही यमी और टेस्टी लगता है खाने में। इस रेसिपी को आप घर पे अपने ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने फैमिली मेम्बर को बना के खिलाइए। मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही हो तो मुझे कमेंट करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।